Hello everyone, welcome back to my YouTube channel easy step clear concept. आज की JOB की update Nuclear Power Corporation of India Limited की तरफ से रिक्रूटमेंट निकली हुई है NPCIL की तरफ से। यहाँ एलिजिबल की बात करें तो 2021 एंड 2022 के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, बट वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, जब भी आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होने वाले हैं। यहाँ 2021 एंड 2022 के कैंडिडेट एंड फ्रेशर कैंडिडेट भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, बट वीडियो लास्ट देखने के बाद ही आपको पूरी वीडियो समझने वाली है। रिक्रूटमेंट टाइप की बात करें तो परमानेंट जॉब से एंड पोस्ट नेम यहाँ एग्जीक्यूटिव ट्रेनी रहने वाला है। इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है क्योंकि ये इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए ही जॉब रहने वाली है। सैलरी की बात करें यहाँ तो सैलरी आपको ट्रेनिंग के टाइम पर पचपन हज़ार रुपये प्रोवाइड हो रही है, प्लस आपको यहाँ अलाउंसेस मिल रहे हैं जिसमें वन टाइम बुक अलाउंसेस अठारह हज़ार रुपये, lodging boarding will also provided by the NPCIL to executive trainee during training. मतलब आपको ट्रेनिंग के टाइम पर ही पचपन हज़ार सैलरी प्लस आपको अठारह हज़ार यहाँ अलाउंसेस प्रोवाइड होने वाला है। आफ्टर ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपकी सैलरी लेवल टेन के अकॉर्डिंग होने वाली है, जिसमें छप्पन हज़ार सौ से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ यहाँ आपको सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। वैकेंसी अभी क्लियरली मेंशन नहीं हुई है, ये नोटिफिकेशन शॉर्ट आई हुई है। अभी आपको फुल नोटिफिकेशन GATE के रिजल्ट के बाद ही ये नोटिफिकेशन पूरी क्लियर होने वाली है। जहाँ अपन एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ तो mechanical, chemical, electrical, electronics, instrumentation and civil के लिए ये रिक्रूटमेंट निकलने वाली है। यहाँ टोटल वैकेंसी ये जितनी भी ब्रांचेस है हर ब्रांच के लिए यहाँ वैकेंसी निकलने वाली है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ तो mechanical engineering, production engineering, chemical engineering, electrical engineering, electrical and electronics engineering, electronics and telecommunication engineering, instrumentation engineering, instrumentation and control engineering, instrumentation and electronics के लिए ये रिक्रूटमेंट्स है। सिविल इंजीनियरिंग वाले भी एलिजिबल है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें यहाँ तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पाँच सौ रुपये जनरल ओबीसी के लिए, बाकी अदर कैंडिडेट के लिए S C, S T, ex serviceman, P W D candidate के लिए यहाँ कोई भी फीस नहीं लगने वाली है। एज लिमिट की बात करें यहाँ तो twenty six year age limit है। रिलैक्सेशन की बात करें यहाँ तो आपको रिलैक्सेशन मिल रहा है जिसमें O B C N C L के लिए आपको थ्री ईयर का है, एस सी एस टी के लिए आपको फाइव ईयर का है एंड टेन ईयर का आपको पी डब्ल्यू डी के लिए रिलैक्सेशन मिलने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें यहाँ तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका सिर्फ पर्सनल इंटरव्यू के बिना पर सिलेक्शन होने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, डेट ऑफ नोटिफिकेशन ये सात नौ दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो चुकी है। Starting date of online application, जब भी आपका GATE का रिजल्ट आने वाला है 2021 में, जो भी कैंडिडेट अभी फाइनल ईयर में वो GATE का फॉर्म फिलअप करे एंड जब भी आप GATE का फॉर्म एग्ज़ाम देंगे उसके रिजल्ट के बाद ये 10 दिन के बाद आपका ये starting date of online application start होने वाला है। एंड इसकी लास्ट डेट की बात करें तो दस चार दो हज़ार बाईस इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। मेन यहाँ इंपॉर्टेंट बात यही है कि आपको यहाँ GATE का एग्ज़ाम देना कंपलसरी है। जो भी आपके GATE के मार्क आने वाले हैं उसके बिना पर यहाँ सिलेक्शन होने वाला है। पर्सनल इंटरव्यू के बिना पर तो आपका सिलेक्शन होने ही वाला है, बट यहाँ एलिजिबल GATE वाले ही होने वाले, जो भी 2021 में जिन्होंने एग्ज़ाम GATE का दिया हुआ है उसके स्कोर के बिना पर यहाँ सिलेक्शन होने वाला है। एंड जो अभी 2022 में पास आउट होने वाले उनके लिए भी कंपलसरी है गेट का एग्ज़ाम देना। उनके गेट के मार्क के बिना पर ही यहाँ सिलेक्शन होने वाला है। जब भी आपके गेट के मार्क डिक्लेयर होने वाले हैं उसके बाद ही दस दिन के बाद ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन स्टार्ट होने वाली है, इसका आप ज़रूर से ध्यान रखें। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। क्या पता आपके एक शेयर की वजह से नोटिफिकेशन किसी के काम आ सकती है।